जब बढ़ती है मेरठ की गर्मी, तब सुकून देती है वो प्रयाग की ठंडी सी शाम, लखनऊ की वो नवाबी और गोरखपुर में विराजित गोरख धाम। इन सभी रंगों का आनंद सिर्फ हमारी उत्तर प्रदेश से पुलिस ही ले सकती है, लेकिन ये मौका आपको भी मिल सकता है। उत्तर प्रदेश से पुलिस में सिपाही बनने का सपना देख रहे युवाओं का सपना अब पूरा होने वाला है, क्योंकि उत्तर प्रदेश से पुलिस को आवश्यकता है बावन हजार से भी अधिक पुलिस कर्मियों की, जिनके सिलेक्शन की जिम्मेदारी एक बार फिर ली है आपके अपने SSC maker परिवार ने। उत्तर प्रदेश से पुलिस की सबसे बेहतरीन तैयारी कराने के लिए SSC maker लेकर आया है सिपाही बैच, जो देता है आपको उत्तर प्रदेश से पुलिस में 100% सिलेक्शन की गारंटी। तो बिना देरी किए आज ही ज्वाइन करें SSC maker का सिपाही बैच और करें उत्तर प्रदेश पुलिस में अपने सिलेक्शन को पक्का। अधिक जानकारी के लिए आप दिए गए नंबर पर कॉल करें और SSC maker ऐप डाउनलोड करें।
नमस्कार साथियों, कैसे आप सभी। मैं सोनी चौधरी एक बार फिर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार SSC maker में। और आज है आपका 30 अगस्त। आज हम डिस्कस करेंगे 30 अगस्त के करंट अफेयर और स्टैटिक के क्वेश्चन जो आपके एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, है ना। तो वो सारे एग्ज़ाम्स जो आप वनडे एग्ज़ाम प्रिपरेशन कर रहे हैं, चाहे आपका टीचिंग है, आपका कोई पुलिस का एग्ज़ाम है, डिफेंस का एग्ज़ाम है, एसएससी जो भी एग्ज़ाम कंडक्ट कराती है, ये सभी के लिए क्लास आपका इंपॉर्टेंट होने वाला है। और एक चीज़ मैं आपको बता दूं, आज का जो क्लास है ये आपको रिकॉर्डेड क्लास मिलेगा, है ना। तो किसी वजह से आपको रिकॉर्डेड क्लास मिल रहा है, जल्द ही हम लाइव होंगे। सुबह छः बजे हमारी करंट अफेयर्स की क्लास लाइव चलती है, तो सभी बच्चे ध्यान रखिएगा। आज के लिए सिर्फ ये आपकी रिकॉर्डेड क्लास है, है ना। तो आपको बहुत बेहतर तरीके से टोटल क्वेश्चंस यहाँ पर 15 करंट अफेयर्स के कराए जाएंगे, 10 क्वेश्चन स्टैटिक के हम डिस्कस करेंगे। तो आपको घबराना नहीं है, है ना। कभी आप सोचे कि क्वेश्चंस लाइव क्लास नहीं है तो क्वेश्चन समझ समझ में नहीं आएगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होने वाला है ना। बहुत बेहतर तरीके से चीज़ों को हम समझेंगे। चलिएगा, पहला क्वेश्चन है, ध्यान से समझिएगा क्या कहना चाहता है कि राष्ट्रीय खेल दिवस किस दिन मनाया जाता है। On which day national sports day is celebrated. Days से क्वेश्चंस पहले भी आए हैं, मैंने आपको बताया डेज से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, इसलिए डेज को आप बहुत बेहतर तरीके से तैयार कीजिएगा। तो सबसे पहला क्वेश्चन है कि राष्ट्रीय खेल दिवस किस दिन मनाते हैं, तो ये 29 अगस्त में मनाया जाता है भाई। ये 28 अगस्त में, 30 अगस्त में या फिर 26 अगस्त में। तो ध्यान रखिएगा, जो हम राष्ट्रीय खेल दिवस मनाते हैं, ये 28 अगस्त में मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 28 अगस्त में इसको मनाया जाता है, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि जो मेजर ध्यानचंद्र थे, मेजर जो ध्यानचंद्र थे, ध्यानचंद्र, इनके जन्म दिवस के उपलक्ष्य में ये मनाया जाता है, ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। और एक चीज़ मैं आपको बता दूं, इनकी एक पुस्तक है गोल, ठीक है ना, गोल, एक इनकी पुस्तक है गोल, वो एग्ज़ाम में पूछी जाती है, वो एग्ज़ाम में पूछी जाती है कि भाई गोल पुस्तक जो शीर्षक पुस्तक है इसके लेखक कौन है, तो इसके लेखक हैं मेजर ध्यानचंद्र। आपको एक चीज़ और बतानी है, मेजर ध्यानचंद्र का जो जन्म हुआ था ये कहाँ पर हुआ था? आपके पास ऑप्शंस हैं, यूपी में हुआ, मध्य प्रदेश में हुआ था, बिहार में हुआ था, या फिर वेस्ट बंगाल में हुआ था, ठीक है ना। आपको एक्चुअल में लिखना है इनका जन्म। मैंने आपको बता दिया कि क्यों मनाया जाता है राष्ट्रीय खेल दिवस के रूप में, है ना, इनके जन्मदिन के उपलक्ष्य में हम इसको मनाते हैं। तो आपको बताना है इनका जन्म कब हुआ था और कहाँ पर हुआ था। और ये हॉकी खेलते थे, ठीक है ना, हॉकी खेलते थे, इनको हॉकी का जादूगर भी कहा जाता था। क्या कहा जाता था? हॉकी का जादूगर भी इनको कहा जाता था भाई, है ना। चलिए नेक्स्ट है, हाल ही में भारतीय तटरक्षक बल ने, ध्यान से सुनिएगा, तटरक्षक बल ने किस देश के तटरक्षक बल के साथ समुद्री सहयोग को बढ़ावा देने के लिए समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं, है ना। Recently India coast guard with the या with countries coast guard sign MOU, जिसको मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग कहा जाता है। क्या कहते हैं इसको? मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग इसको कहते हैं, टू इंगेज मैरीटाइम कॉरपोरेशन। तो ये हमने किसके साथ में समझौता किया? क्वेश्चन नंबर टू, ये फिलीपींस के साथ में हमने समझौता किया है। किसके? फिलीपींस के साथ में हमने समझौता किया है। तो आंसर will be सी इसका राइट हो जाएगा, है ना। तो क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, फिलीपींस जो हमारा दक्षिण पूर्वी एशियाई देश है, इसके साथ हमने समझौता किया है। अच्छा, एक क्वेश्चन और आपको ध्यान रखना है कि ब्राइट, अभी ब्राइट नाम की एक एक्सरसाइज हुई है, ठीक है ना, ब्राइट 23, ब्राइट 23 जो ये एक्सरसाइज हुई है ये मिस्र में हुई है। कहाँ पर? मिस्र में हुई है। ध्यान रखना ये नौसेना, सॉरी वायुसेना एक्सरसाइज है। कैसी? ये वायुसेना एक्सरसाइज है और भारत ने इसमें पहली बार भाग लिया है। भारत ने इसमें पहली बार भाग लिया है, ठीक है ना। कहाँ पर? मिस्र के काहिरा स्टेशन पे ये हुई है, जो काहिरा वहाँ पर एयरबेस है। एक पिच ब्लैक है, कौन सी है? एक है पिच ब्लैक। पिच ब्लैक जो एक्सरसाइज है ये किस देश के साथ हुई है भाई? ये ध्यान रखना, ये ऑस्ट्रेलिया में हुई थी। ये बहुदेशीय एक्सरसाइज है और इसमें भी भारत ने पहली बार ही भाग लिया था, पहली बार ही इसमें भारत शामिल हुआ था, ध्यान रखिएगा। बात यहाँ तक क्लियर है या नहीं बताएंगे?
ठीक है, तो फिलीपींस के साथ हमने तटरक्षक जो बल है इन दोनों ने समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। ये दोनों कोऑर्डिनेशन के साथ में कार्य करेंगे, दोनों एक दूसरे की सुरक्षा के मद्देनजर चीज़ों को देखा जाएगा, है ना। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर हो जाएगा सी, यानी कि फिलीपींस। भारत की इलेक्ट्रिक वाहन निर्माता कंपनी जिसका नाम है वन इलेक्ट्रिक ने किस देश में के आई इंडिया नामक के इंडिया नामक मोटर बाइक का निर्माण शुरू करने की घोषणा की है? ये इलेक्ट्रिक बाइक है जिसका निर्माण किया जाएगा। तो ये अभी हमारी एक भारतीय कंपनी है, इलेक्ट्रिकल कंपनी, जिसको वन इलेक्ट्रिकल हम कहते हैं। तो इसने अफ्रीका में, कहाँ पर? अफ्रीका में इसने अपनी के इंडिया, जिसको हम कहते हैं के इंडिया, इस नाम से बाइक का उत्पादन करने के लिए घोषणा की है, ठीक है ना। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा? ए सही हो जाएगा। थोड़ा सा अफ्रीका आपको ध्यान रखना है, अभी ब्रिक्स सम्मेलन हुआ है। क्या हुआ है? ब्रिक्स सम्मेलन हुआ है। संस्करण पूछ लिया जाए तो पंद्रहवा होगा, ठीक है। और ये पूछ लिया जाए कहाँ पर हुआ, तो ये अफ्रीका के जोहान्सबर्ग में हुआ था। कहाँ पर? जोहान्सबर्ग में हुआ था। इसमें और क्या डिसीजन लिया गया आप सभी जानते हैं। इसमें कहा गया कि हम छह सदस्य देशों को इसमें और शामिल करेंगे, इसको एक्सपेंड करने वाले हैं, ठीक है ना। इनको कब जोड़ा जाएगा? एक जनवरी 2024 से इनको शामिल किया जाएगा, ठीक है। ये इसमें डिक्लेरेशन दिया गया है, ये इसमें बातें रखी गई हैं, है ना। भारत का प्रतिनिधित्व किसने किया? तो नरेंद्र मोदी जी, यानी कि हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी इसमें शामिल हुए हैं। बात यहाँ तक समझ में आई या नहीं? यानी कि कहाँ पर हुआ? पंद्रहवां संस्करण है। नेक्स्ट कहाँ पर होगा? रशिया में होगा। जो 2024 वाला है ये कहाँ पर होगा? ये रशिया में किए जाने की घोषणा की गई है। हालांकि अभी आ, ये हो सकता है चेंज हो जाए, लेकिन ऐसा संभव नहीं होता। ये रशिया में ही इसका आयोजन होगा, ठीक है। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा आपको वहां पर चेक करना होगा। तो ब्रिक्स में ब्राजील है, रशिया है, इंडिया है, चाइना है और आपका साउथ अफ्रीका है। 2006 में ब्रिक्स का गठन किया गया था। इसकी पहली समिट 2009 में हुई थी। इसका जो सेकंड समिट 2010 में हुआ था, जिसमें साउथ अफ्रीका को शामिल कर लिया गया था। बात समझ में आई नहीं यहाँ तक, है ना। चलिएगा भाई, नेक्स्ट क्या कहता है, हाल ही में किसे स्मार्ट इमोबिलिटी का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा। स्मार्ट इमोबिलिटी का जो अध्यक्ष बनाए गए ये किसको बनाया गया, ठीक है ना। ये नीलकंठ मिश्रा हैं, मनोज कोहली हैं, प्रकाश श्रीवास्तव हैं, या इनमें से कोई नहीं। Recently who has been appointed as the president of e-mobility has been done. तो ध्यान रखिएगा ये मनोज मिश्रा, सॉरी मनोज कोहली हैं। कौन है मनोज कोहली?
जिनको स्मार्ट ई मोबिलिटी का क्या बनाया गया है, अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। अब ये स्मार्ट ई मोबिलिटी है क्या, ये ई मोबिलिटी का मतलब क्या है भाई, तो ध्यान रखिएगा जो भी हमारा इलेक्ट्रिकल, जिसको इलेक्ट्रिकल व्हीकल वाला मामला है ना, आप इसको समझिएगा, जो भी हमारे इलेक्ट्रिकल व्हीकल हैं इनका निर्माण कैसे होना है, है ना, इनके निर्माण में किस किस संसाधनों का यूज किया जाना है, है ना, जो भी बाइक्स है, कार है, इनका डिस्ट्रीब्यूशन कहने कैसे होना है। तो एक यहाँ पर इन्वायरमेंट तैयार करना है। क्या करना है, एक ऐसा इन्वायरमेंट तैयार करना है जिससे लोगों को इसके बारे में जागरूकता मिले, है ना, कि आने वाले समय में हमारे लिए क्या ज़रूरी है, ठीक है ना। जैसे ऊर्जा संसाधन को आप देख पा रहे हो धीरे धीरे कम होते जा रहे हैं, है ना, ईंधन की जो भरमार है वो कैसे बढ़ती जा रही है, जनसंख्या हमारी बढ़ती जा रही है, हमें ईंधन की आवश्यकता पड़ने वाली है, तो हमारा एक जो डिपेंडेंट सोर्स हो जाएगा, डिपेंडिंग सोर्स हो जाएगा, वो इलेक्ट्रिकल हो जाएगा, है ना, ऊर्जा हो जाएगा, ठीक है ना। ये हमारे जो पर्यावरण प्रदूषण है इसको भी कम करता है, है ना, उसके लिए भी काफ़ी बेनिफिशियल होगा। तो इसका एक इन्वायरमेंट तैयार करना है ई मोबिलिटी जो होता है कि लोगों को जागरूक करना, है ना, उधर कंपनियों से बात करनी, कैसे आपको इसको प्रोडक्शन को बढ़ाना है और कितने कह सकते हैं एक तरीके से एक ऐसा माहौल क्रिएट करना जिससे कस्टमर के साथ में आप क्या कर सकें, डील कर सकें, एक फ्लेक्सिबल प्राइस पर उनको संसाधन उपलब्ध कराए जा सके। तो ये एक पूरा कल्चर ये आ, जो है देखेंगे, उसको ऐड करेंगे, उसको लीड करेंगे, है ना। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, बी सही हो जाएगा भाई। चलिए नेक्स्ट है, किस संगठन के सदस्यों ने विश्वविद्यालय रैंकिंग प्रणाली शुरू करने की घोषणा की है? Which organisations members countries have announced the launch of the university ranking system. मैंने आपको बताया था, अभी आपने देखा भी होगा, आपने समझा भी होगा, अभी जो ब्रिक्स की समिट हुई है इसमें एक तो वो डिसीजन लिया गया जो मैंने आपको बताया कि छः देशों को शामिल किया जाएगा। अभी हाल ही में ब्रिक्स में एक और यहाँ पर डिसीजन लिया गया है कि जो रैंकिंग है, यूनिवर्सिटीज़ रैंकिंग है, इनको प्रदान किया जाएगा, है ना। रैंकिंग्स यहाँ पर प्रदान की जाएंगी कि भाई ब्रिक्स में जो अच्छे कॉलेजेस हैं उनको रैंकिंग दिया जाएगा और इसमें जो स्टूडेंट्स हैं इनको इन कॉलेजेस में एडमिशन के लिए अप्रोच किया जाएगा, है ना। जैसे भारत का कोई अच्छा कॉलेज है, है ना, उसकी रैंकिंग अच्छी है, तो जो ये संगठन देश हैं, ये मेंबर्स कंट्री हैं, ये एक ऐसा कोऑर्डिनेशन या एक ऐसा सिस्टम तैयार करेंगे जिससे जो बच्चे हैं एक दूसरे देशों में जाकर पढ़ाई कल्चर को अडॉप्ट कर सकें, है ना। तो ये एक ऐसा कल्चर वहाँ पर क्रिएट करने का आ, एक तरीका से सोच रहे हैं, ऐसा इनका विचार है। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, सी यहाँ पर सही हो जाएगा।
हैं। चलिएगा, तो इसके बारे में वैसे ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूँ। जी ट्वेंटी की जो समिट है ये भारत इसको हेड कर रहा है, ठीक है ना। तो अध्यक्षता कौन कर रहा है इसकी? भारत इसकी अध्यक्षता कर रहा है। जबकि अगर मैं जी सेवन की बात करूं तो जापान इसकी अध्यक्षता कर रहा है, ठीक है ना, ध्यान रखिएगा। नाटो आप सभी जानते हैं नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन है जिसमें यूरोपीय कंट्री शामिल है, भारत इसका सदस्य देश नहीं है, है ना। तो ये भी इंफॉर्मेशन आपके लिए काफ़ी यूजफुल होने वाली है। नेक्स्ट है, हाल ही में बर्नार्डो अखोला को किस देश का राष्ट्रपति चुना गया है? ये ग्वाटेमाला है, बरमुडा है, पनामा है या फिर सुरनामी है। Recently which country's president Bernardo Arévalo has been chosen? तो ये किस देश के प्रेसिडेंट बने? तो ये ग्वाटेमाला के प्रेसिडेंट बने हैं, ठीक है ना। ग्वाटेमाला की राजधानी ग्वाटेमाला सिटी है, ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, आपको ध्यान रखना है। ऑप्शन नंबर आपका बी यहाँ पर सही हो जाएगा। अच्छा, यहाँ से क्वेश्चन आपके लिए बन सकता है। क्वेश्चन क्या बनेगा कि जो ग्वाटेमाला है, ग्वाटेमाला है ये किस कॉन्टिनेंट का देश है? ये किस कॉन्टिनेंट या महाद्वीप का देश है? ये किस महाद्वीप का देश है? ये क्वेश्चन आपसे बन सकता है। तो आपको ध्यान रखना है ग्वाटेमाला कहाँ का देश है? ये एक कैरेबियाई देश है, कैरेबियाई देश है, कैरेबियाई देश है, ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। चलिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए, हाल ही में भारत किस देश के साथ मिलकर लुपेक्स या इसको लूनर पोलर एक्सप्लोरेशन मिशन 2024-25 हम कह सकते हैं कि तैयारी कर रहा है। अब ये लुपेक्स मिशन है क्या? लुपेक्स मिशन ये है कि चंद्रमा पर या आप कह सकते हैं अंतरिक्ष में ये क्या करना चाहते हैं, ये भाप ईंधन से या भाप से क्या कर सकते हैं, भाप से ये वहाँ पर सैटेलाइट भेजना चाहते हैं, ये भाप से कोई वहाँ पर मिशन भेजना चाहते हैं स्टीम के द्वारा, है ना, जिसमें ईंधन की खपत कम हो, ठीक है ना, ईंधन की खपत को कम करना चाहते हैं और ऐसा भारत जापान के साथ मिलकर करने की सोच रहा है। ऐसा भारत किसके साथ? जापान के साथ करने की सोच रहा है, ठीक है ना। जापान ने ये कहा कि स्टीम के द्वारा, है ना, एनर्जी हमारी क्या होगी, स्टीम होगी। अभी तक हमने स्टीम का यूज नहीं किया है, तो ये उसके द्वारा ये मिशन भेजना वहाँ पर चाहते हैं। क्योंकि अभी आपने देखा होगा कि जैसे हमारा chandrayan 3 सफलतापूर्वक लॉन्च हुआ है, है ना, chandrayan 3 जो है ये सफलतापूर्वक लॉन्च हुआ है, ठीक है। इसमें आपको ध्यान रखना है कि इसमें दो तीन चीज़ें हैं जो आपको हमेशा पूछी जाएंगी, जैसे इसमें टोटल खर्च कितना आया, तो 615 करोड़ रुपए का इसमें खर्च आया है, ठीक है ना। इसमें विक्रम लैंडर का यूज किया गया, तो लैंडर का नाम आपसे पूछा जा सकता है, लैंडर इसमें विक्रम था। रोवर इसमें पूछा जा सकता है भी रोवर कौन सा यूज किया गया, तो रोवर इसमें प्रज्ञान था।
कौन सा? प्रज्ञान रोवर का इसमें यूज किया गया था। तो ऑप्शन आपको वहां पर मिल सकता है। तो आंसर क्या हो जाएगा? आंसर अभी आपका हो जाएगा ए सही। अभी लूना, लूना 25 जो है 10 अगस्त को छोड़ा गया था। कब? 10 अगस्त को इसको छोड़ा गया था, लेकिन ये क्या हो चुका है? ये विफल हो चुका है, सफलतापूर्वक ये नहीं पहुंच पाया, ठीक है ना, बीच में ही इसको क्रैश कर गया, तो ये विफल हो चुका है, जो कि रशिया का था। किसका था? रशिया का था। और आपको मैं बता दूं कि चंद्रमा पर मानव मिशन भेजने वाला अमेरिका पहला देश था। चलिए, हाल ही में केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर ने कितने खेलो इंडिया केंद्रों का उद्घाटन राजस्थान में किया है? Recently union minister Anurag Thakur has inaugurated how many Khelo India centres in Rajasthan, है ना। राजस्थान में ये क्या करना चाहते हैं? ये आ, खेलों को बढ़ावा देना चाहते हैं। इसके लिए इन्होंने 33, कितने? 33 ऐसे खेलो इंडिया सेंटर को क्या किया है? खोले जाने की घोषणा की है या उनका उद्घाटन किया है। अभी मैं आपको बता दूं, 2012 से पहले उत्तराखंड में सीधे खिलाड़ियों को जॉब दिया जाता था, है ना, खिलाड़ियों को डायरेक्ट भर्ती किया जाता था गवर्नमेंट जॉब में, लेकिन 2012 के बाद उसको बंद कर दिया गया था। अब 2023 में एक बार इसके पुनः बहाल कर दिया गया है। क्या कर दिया गया है? बहाल इसको कर दिया गया है। तो आपसे क्वेश्चन बन सकता है कि निम्नलिखित में से कौन सा ऐसा स्टेट है जिसने 2012 के बाद अपने यहाँ पर खिलाड़ियों को गवर्नमेंट जॉब में सीधा अप्लाई या सीधा भर्ती करने की जो प्रक्रिया थी उसको पुनः बहाल किया। तो ये कौन सा हो जाएगा? ये उत्तराखंड हो जाएगा, है ना। तो ये आप ध्यान रखेंगे। अभी हमारी अभी आईबीएस से एक ट्रॉफी हुई है, एक खेलों का आयोजन हुआ है, इसमें हमारे जो महिला दृष्टि बाधित महिला खिलाड़ी थी क्रिकेट की, इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है ऑस्ट्रेलिया को हराकर। जबकि अगर मैं पुरुष की बात करूं, इन्होंने क्या जीता है? इन्होंने जीता है कांस्य पदक, सॉरी रजत पदक, है ना, पुरुष ने जीता है रजत पदक। अभी विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप हुई है, ठीक है ना, वैश्विक या विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप जो हुई है एथलेटिक्स, इसमें नीरज चोपड़ा ने कौन सा पदक जीता भाई? इसमें नीरज चोपड़ा ने जीता है गोल्ड, और गोल्ड जीतने के साथ साथ ही ये पेरिस ओलंपिक 2024 के लिए क्वालिफाई कर गए हैं। पेरिस में 2024 में ओलंपिक होने हैं भाई, तो उसके लिए क्वालिफाई कर गए हैं। ये इन्फॉर्मेशन आपको याद रखनी है। अभी भारत का भारतीय रेसलिंग फेडरेशन को भंग कर दिया गया है, ठीक है ना। जो भारतीय रेसलिंग या कुश्ती फेडरेशन है, कुश्ती फेडरेशन है, इसको भंग कर दिया गया है। इसके जो अध्यक्ष थे ये ब्रजभूषण सिंह हुआ करते थे, उनको हटा दिया गया था जब यौन उत्पीड़न के मामले उन पर लगाए गए थे।
है ना। तो ये इन्फॉर्मेशन आपको याद रखनी है। चलिएगा, हाल ही में किस कंपनी ने वर्ल्ड कप के लिए आईसीसी के साथ समझौता हस्ताक्षर किए हैं? स्टार स्पोर्ट्स है, मास्टर कार्ड है, रुपे कार्ड है या फिर एसबीआई है। ध्यान रखना आईसीसी जो वर्ल्ड कप होना है, आईसीसी वर्ल्ड कप ये भारत में होगा, आप सभी जानते हैं। तो इसके प्रमोशन में, है ना, ध्यान से सुनिएगा, ये जो मास्टर कार्ड है, मास्टर कार्ड ने इसमें जो है अपनी साझेदारी की है, है ना, यह समझौता किया है, ध्यान रखिएगा। मास्टर कार्ड जो है ये इसका आइकन कह सकते हैं, आइकन ऑर्गेनाइजेशन बनकर इसने यहाँ पर समझौता किया है आईसीसी वर्ल्ड कप के लिए। इससे पहले जो आईसीसी वर्ल्ड कप हुआ था 2011 में भारत में हुआ था, है ना, भारत में हुआ था और इसे भारत ने ही जीता था, ध्यान रखिएगा। अच्छा, आपका क्वेश्चन मुझे बताना है कि सबसे पहला जो वर्ल्ड कप हुआ, सबसे पहला जो हुआ ये कहाँ पर हुआ था और किसने जीता था? ये कहाँ पर हुआ था भाई और ये किसने जीता था, ये क्वेश्चन आपको बताना है। इसका आंसर आ जाएगा आपका option number B, option number B सही हो जाएगा। अगर यहीं पर हम बात करते हैं एशिया कप को लेकर, इसको लेकर, एशिया कप को लेकर अगर हम बात करते हैं, एशिया कप 2023 जो होगा ये कहाँ पर होगा? ये होगा पाकिस्तान और श्रीलंका में, ठीक है ना। दो देशों के आपको नाम याद रखने हैं, संयुक्त रूप से ये दो देशों में इसका आयोजन कराया जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है, हाल ही में किसने सिंसिनाटी ओपन 2023 का खिताब जीता है? ठीक है ना, तो ये नोवाक जोकोविच हैं, राफेल नडाल हैं, कार्लोस अलकराज हैं या फिर एंडी मर्रे हैं। Recently who has won the title of Cincinnati Open 2023, तो ये नोवाक जोकोविच हैं जिन्होंने सिंसिनाटी 2023 का खिताब जीता और ये सर्बिया के खिलाड़ी हैं। किस देश के? ये सर्बिया के खिलाड़ी हैं, ध्यान रखिएगा। अच्छा, एक क्वेश्चन आप मुझे बताएंगे, एक क्वेश्चन आपको बताना है। इन्फोसिस एक कंपनी है, इन्फोसिस एक आईटी कंपनी है। कैसी कंपनी है? एक इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी कंपनी है और इसके जो राजदूत बनाए गए हैं, ठीक है ना, इसके वैश्विक राजदूत बनाए गए, ये कौन बनाए? आज का आपका होमवर्क का क्वेश्चन है। सभी बच्चों को, जितने भी या व्यूवर्स हमारे हैं, बच्चे हैं, जो नए बच्चे हैं, वो भी एक बार इस क्वेश्चंस का आंसर आप करें कि जो इन्फोसिस ने अभी वैश्विक राजदूत बनाया, ये किस खिलाड़ी को बनाया था? वो टेनिस के प्लेयर हैं, वो टेनिस के प्लेयर हैं, बताना है आप सभी को, है ना। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? 10 का ए सही हो जाएगा। हाल ही में आईबीएसए खेलों में भारतीय महिला दृष्टि बाधित टीम ने किस फाइनल में 9 विकेट से हराकर किसे स्वर्ण पदक जीता। जस्ट मैं अभी बात कर रहा था इसको लेकर, है ना। तो ये किसको, ऑस्ट्रेलिया, सॉरी हाँ ऑस्ट्रेलिया को हराकर, किसको हराकर, ऑस्ट्रेलिया को हराकर भारत ने क्या किया है, भारत ने गोल्ड मेडल जीता है, ठीक है ना। ये दृष्टि बाधित जो हमारे खिलाड़ी होते हैं, वो भी महिलाओं की हम बात कर रहे हैं, पुरुषों ने आ, कौन सा रजत पदक इसमें जीता है। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर आपका ए यहाँ पर सही हो जाएगा, ठीक है। चलिएगा नेक्स्ट, हाल ही में भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच में ये ऑस्ट्रेलिया इंडेक्स है, क्या है, ऑस्ट्रेलिया इंडेक्स ये है, इसको हम कहते हैं ओस इंडेक्स, इंडेक्स यानी कि ऑस्ट्रेलिया इंडिया एक्सरसाइज के पांचवें संस्करण का आयोजन कहाँ पर किया गया या कहाँ पर किया जाएगा। तो ये पांचवा जो संस्करण है जिसको हम ओस इंडेक्स बोलते हैं, क्या बोलते हैं, ओस इंडेक्स इसको बोला जाता है भाई। तो ये पांचवा जो संस्करण है, पांचवा, इसका आयोजन सिडनी में, चेन्नई में, मुंबई में या फिर पर्थ में होगा। तो ये इसका जो आयोजन होगा ये पर्थ में नहीं, ये सिडनी में भाई, एक मिनट तो सही करेंगे, सिडनी में, ठीक है ना, सिडनी में इसका आयोजन किया जाएगा। तो ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। कौन सा? ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, सिडनी में इसका आयोजन किया जाना है ऑस्ट्रेलिया के में, है ना। तो अगर हम बात करते हैं मालाबार एक्सरसाइज की, मालाबार एक्सरसाइज का जो आयोजन किया गया था ये पहली बार ऑस्ट्रेलिया में ही हुआ है। कहाँ पर? ऑस्ट्रेलिया में। और मालाबार एक्सरसाइज जो है मैं आपको बता दूं ये भारत और अमेरिका के बीच में होती थी, ठीक है ना। उन्नीस सौ बानवे से ये इसका शुरुआत हुई है। कब से? 1992 से इसकी शुरुआत हुई है। और इसमें 2015 में कौन शामिल हुआ था? इसमें जापान को शामिल कर लिया गया था। और अगर मैं ऑस्ट्रेलिया की बात करूं तो 2020 में ऑस्ट्रेलिया को इसमें शामिल किया गया है, ठीक है ना। कब? 2020 में इसमें ऑस्ट्रेलिया को शामिल किया गया है। ये भी आपसे पूछा जा सकता है, तो इस पर भी आपको थोड़ा सा ध्यान देने की आवश्यकता है। हाल ही में केंद्र सरकार ने किस तारीख को राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस रूप के अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस मनाने की घोषणा की है? 24 अगस्त है, 16 अगस्त है, 23 जो अगस्त है या फिर 14 अगस्त है। ध्यान रखिएगा जो हमारा मिशन था chandrayan 3, इसको 14 जुलाई 2023 में इसको लॉन्च कर दिया गया था श्रीहरिकोटा से, है ना। इसके बाद 41 दिन की, लगभग 41 दिन की यात्रा के बाद ये जो चंद्रमा पर लैंड कर पाया तेरह सॉरी तेईस अगस्त 2023 में, 23 अगस्त 2023 में इसको लैंड कर पाया है, ध्यान रखिएगा। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर आपका सी सही हो जाएगा, है ना। 23 अगस्त को हम क्या मनाएंगे? अंतरराष्ट्रीय, क्या मनाएंगे? अंतरराष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस, सॉरी राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस, कौन सा? नेशनल राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस, है ना, राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की गई है हमारी केंद्र सरकार के द्वारा, क्योंकि 23 अगस्त का ही वो दिन है जिस दिन भारत ने इतिहास रचा, जिस दिन भारत का वर्चस्व दुनिया देख रही थी, वो भी कहाँ पर? अंतरिक्ष में, है ना। तो वो चीज़ें आपको याद वहां पर रखनी होगी, इंपॉर्टेंट है, भूलिएगा नहीं, है ना। चलिए, हाल ही में किस राज्य सरकार ने प्लास्टिक की बोतल पर प्रतिबंध लगाने की घोषणा की है कि हम प्लास्टिक की जो बोतलें हैं इनको बंद कर देंगे? ये असम ने कहा, त्रिपुरा ने कहा, गोवा ने कहा। Recently which state government has announced to be announced a ban on a plastic bottles, क्योंकि आप सभी जानते हैं प्लास्टिक जो होती है सेहत के लिए काफ़ी हानिकारक होती है, है ना, काफ़ी हानिकारक होती है, इसलिए इसको बैन करने की बात वहाँ पर चल रही है कि इसको हमें बैन करना है। उसको बैन करने की जो बात चल रही है, है ना, तो ये कौन सा प्रदेश है जो इसको बैन करना चाह रहा है? तो भाई ध्यान रखिएगा, ये असम ने इसको बैन करने की अभी बात रखी है। किसने? असम ने। असम ने कहा है कि हम इसको बैन कर देंगे जो प्लास्टिक बोतल है, ठीक है। असम के बारे में आप सभी जानते हैं, यहाँ के जो सीएम हैं ये हैं हेमंत बिश्वा शर्मा। कौन है? हेमंत बिश्वा शर्मा, है ना, ठीक है। दूसरा आपको ध्यान रखना है, यहाँ की जो राजधानी ये दिसपुर है, ठीक है ना, दिसपुर। भूमिपुत्र योजना ये किसके द्वारा लागू की गई थी? भूमिपुत्र योजना ये असम सरकार के द्वारा लागू की गई थी, जिसमें जो यहाँ के बच्चे हैं उनको जन्म प्रमाण पत्र बनाना है, मूल निवास बनवाना है, ये स्कूल में ही बना दिया जाएगा और आठ दिन के अंदर ये आपको प्रोवाइड कर दिया जाएगा, ठीक है ना। अभी यहाँ पर गज उत्सव मनाया गया था, ठीक है ना, गज उत्सव मनाया गया था, जिसका उद्घाटन हमारी राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी के द्वारा किया गया था। किसके? हमारी जो राष्ट्रपति हैं द्रौपदी मुर्मू जी, उनके द्वारा इसका उद्घाटन किया गया था। हाल ही में सीमा देव का निधन हो गया, ये कौन थी? अभिनेत्री, पत्रकार, साहित्यकार या फिर ये कवित्री थी? ये कौन थी भाई? सीमा देव। सीमा देव का जो निधन हुआ ये कौन थी? तो ये एक अभिनेत्री थी। कौन थी? ये एक अभिनेत्री थी। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, है ना। कौन सा? ऑप्शन नंबर ए आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। ये एक एक्टर्स थी। क्या थी? एक्टर्स थी, है ना। चलिएगा, तो ये था आज का आपका सेशन Current Affairs का। अभी स्टैटिक भी हम डिस्कस करेंगे। आ, इस सेशन में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं हुई होगी, मैं उम्मीद करता हूँ।
है ना। जिस तरीके से आपको चीज़ें कराई गई तो मुझे नहीं लगता आपको कोई प्रॉब्लम्स वहाँ पर होने वाली है। तो आप इनको नोट्स के रूप में ज़रूर लिखें, नोट्स बनाएं, है ना, तभी उसका कोई फ़ायदा आपको मिलेगा, वरना आपको प्रॉब्लम्स वगैरह उसमें हो जाएंगी। इससे बेहतर है कि आप उसको नोट्स बनाएं। PDF आपको SSC maker application पर मिल जाएगी, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। ये कुछ कोर्सेज़ हैं आपके लिए जिनको आपको अपने अनुसार जो भी आप प्रिपरेशन कर रहे हो उसके अनुसार आप इनरोल इसमें हो सकते हैं। तो इसके लिए क्या करना है, SSC maker application पर आपको जाना है और वहाँ से इसको इनरोल कर लेना है। कुछ स्टैटिक के क्वेश्चन हैं जो आपको यहाँ पर समझने हैं और देखना है, है ना। चलिएगा भाई, पहला क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से उन्नीस सौ सैंतालीस का कौन सा अधिनियम ट्रेड यूनियन के साथ व्यक्तिगत कामगारों के संबंध में भारतीय श्रम कानून को विनियमित करता है? ये आपका औद्योगिक विवाद अधिनियम है, औद्योगिक परिषद अधिनियम है, और रोलट एक्ट अधिनियम है, या फिर चार्टर अधिनियम है। ध्यान से सुनिएगा, ठीक है ना। जो उन्नीस सौ सैंतालीस में अधिनियम था, ठीक है ना, ट्रेड यूनियनों के साथ में व्यक्तिगत कामगारों के संबंध को लेकर, तो ये औद्योगिक विवाद अधिनियम, इसमें इसको क्या कर लिया गया था, इसके संबंध में इनको यहाँ पर इन्वॉल्व कर लिया गया था, यानी कि यहाँ से अब विवाद देखे जाने स्टार्ट कर दिए गए थे। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, ए सही हो जाएगा, जो आपका इंडस्ट्रियल अमेंडमेंट है उसमें इसको शामिल कर लिया गया था। बात समझ में आई होगी, मैं उम्मीद करता हूं कि आपको यहाँ पर कोई प्रॉब्लम नहीं हुई होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कि एक नाटक में नरेश ने कहा, स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा। यह नारा निम्नलिखित में से किस भारतीय स्वतंत्रता सेनानी ने दिया था? ये लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक जी ने दिया था, महात्मा गांधी ने दिया था, अंबिका चरण मजूमदार ने दिया था, या फिर भगत सिंह ने दिया था। In a play Naresh said, Swaraj is my birth right and I will have it. Which of the following Indian freedom fighter give this slogan? तो ये स्लोगन जो जिसने दिया ये थे लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक। कौन थे? लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक, ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। और ये कैसे नेता थे? ये गरम दल के नेता थे। कैसे? गरम दल के नेता थे, ध्यान रखिएगा। इन्होंने गण जो गणपति उत्सव है इसको मनाने की परंपरा को शुरू किया, है ना। जो गणपति उत्सव मनाया जाता है, शिवाजी उत्सव जो होता है इसको मनाने की जो परंपरा है उसको इन्होंने शुरू किया। एक इनकी पत्रिका आती थी केसरी, आपके ध्यान भी होगा, आपने पढ़ा भी उसको होगा, ठीक है। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको वहाँ पर याद रखनी है।
नमिता कायांतरित शैलों में एक उदाहरण के बारे में बातें बात करती है, वह निम्नलिखित में से कौन सा हो सकता है? कायांतरित शैल कौन सी होती है? ये हेलाइट होती है, संगमरमर होती है, शैल होती है या फिर चूना पत्थर होती है, है ना? कौन सी होती है कायांतरित शैलें, है ना? चलिए भाई ध्यान रखेंगे, कायांतरित शैलों के बारे में आपको समझना है। वैसे तो तीन शैलें होती हैं, एक होती है अग्नीय शैलें, अग्नीय शैलें या चट्टानें जिनको कहा जाता है, एक होती है अवसादी, एक होती है कायांतरित या रूपांतरित जिनको बोला जाता है। क्या बोला जाता है? कायांतरित या रूपांतरित जिनको बोला जाता है, जो भौतिक व रासायनिक कारणों से, किसके कारणों से? भौतिक व रासायनिक कारणों से या इनके परिवर्तन से इन चट्टानों का, इन शैलों का निर्माण होता है। तो इसमें आ जाएगा आपका संगमरमर। क्या आ जाएगा? संगमरमर। ऑप्शन नंबर आपका बी सही हो जाएगा। श्रम और रोजगार मंत्रालय ने 2022 में प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना के तहत India water pitch pilot scale start challenge शुरू किया था, स्टैंड अप इंडिया योजना को शुरू किया था, अटल पेंशन योजना को शुरू किया था, डोनेट ए पेंशन पहल को शुरू किया था। तो किसको शुरू किया गया था, एक बार आप सभी बच्चे बताएंगे, ठीक है ना। किसके तहत? श्रम और रोजगार मंत्रालय ने मार्च 2022 में प्रधानमंत्री योगी मानधन योजना के तहत किसको शुरू किया था? ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है, ये डोनेट ए पेंसिल पहल, ठीक है ना, कौन सी? Donate a pencil pension sorry pension पहल ये शुरू की गई थी हमारा जो श्रम व रोजगार मंत्रालय है। अच्छा, यहाँ से एक क्वेश्चन और आपका बन सकता है कि जो रोजगार मंत्री हैं ये हमारे कौन हैं? तो ये भूपेंद्र सिंह यादव हैं। कौन है? भूपेंद्र सिंह यादव, भूपेंद्र सिंह यादव, ठीक है। चलिए, बौद्ध वास्तुकला स्तूप को श्रद्धांजलि अर्पित करने के लिए भक्तों के लिए पैदल मार्ग को क्या कहा जाता था? इनको मेधी कहा जाता था, तोरण कहा जाता था, क्षेत्री कहा जाता था या फिर अंड कहा जाता था। क्या है क्वेश्चन? क्वेश्चन कह रहा है बौद्ध वास्तुकला स्तूपों को श्रद्धांजलि अर्पित करने के लिए भक्तों के लिए पैदल मार्ग को किस नाम से जानते थे? ठीक है ना, तो इसको क्या कहा जाता था? इसको हम तोरण कहते थे। क्या कहते थे? तोरण इसको कहा जाता था। चलिएगा, निम्नलिखित में से कौन तुगलक वंश का शासक नहीं था? ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर आपका यहाँ पर आ, ए सही है, बी सही है, सी सही है या फिर डी सही है। Who among the following was not the ruler of Tughlaq dynasty? तो तुगलक डायनेस्टी में जो नहीं थे ये थे रुकनुद्दीन तुगलक। कौन थे? रुकनुद्दीन तुगलक। बाकी गयासुद्दीन तुगलक, मोहम्मद बिन तुगलक और फिरोज शाह तुगलक, ये तुगलक वंश से संबंधित हैं। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद कानूनों के समान संरक्षण और कानून के समान संरक्षण समानता प्रदान करता है? Which article of the Indian Constitution provides equal protection of law and equality before law, है ना? तो ये आर्टिकल 14 आपने पढ़ा होगा, जिसको हम समानता या समता का अधिकार भी कहते हैं। समानता या समता का अधिकार भी कहते हैं, जो आर्टिकल 14 से लेकर आर्टिकल 18 तक इसका वर्णन है, ठीक है ना। आर्टिकल 14 से लेकर आर्टिकल 18 तक इसका वर्णन किया गया है। चलिएगा भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन है, जीवित जीवों के क्षेत्र और पर्यावरण के उनके साथ पारस्परिक व्यवहार को इंगित करता है। इसको हम लेथोस्फीयर कहेंगे, बायोस्फीयर कहेंगे, हाइड्रोस्फीयर कहेंगे या फिर एंटोमोस्फीयर इसको कहा जाएगा। तो जहाँ पर जीव रहते हैं उसको जीव मंडल या बायोस्फीयर कहा जाता है। क्या कहा जाता है? बायोस्फीयर या जीव मंडल उसको कहा जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा त्योहार राजस्थान में मनाया जाता है? ये है गुड़ी पड़वा है, माथो नारंग है या फिर बोनालू है, है ना, या बूंदी उत्सव है, ठीक है ना। बोनालू त्योहार कहाँ मनाया जाता है? ये भी क्वेश्चन आपसे बन सकता है भाई। तो बोनालू मनाया जाता है तेलंगाना में।
बूंदी उत्सव कहाँ मनाया जाता है, ये भी क्वेश्चन बन सकता है। तो ये राजस्थान में, कहाँ पर? राजस्थान में। तो ये हो जाएगा आपका राजस्थान, ये हो जाएगा आपका तेलंगाना। अब बचे दो, एक है गुड़ी पड़वा, क्या है? गुड़ी पड़वा। गुड़ी पड़वा त्योहार कहाँ मनाया जाता है? ठीक है, तो ये विशेष तौर पर देखा जाए तो ये महाराष्ट्र वाला जो क्षेत्र है, कर्नाटक वाला जो क्षेत्र है, है ना, केरल वाला जो क्षेत्र है, यहाँ पर मनाया जाता है। ठीक है, आपको बताना है कि माथो नारंग ये कहाँ पर मनाए जाने वाला त्योहार है, माथो नारंग। ऑस्कर 2009 में भारतीय संगीतकारों में से किसे स्लम डॉग मिलनेयर में अपनी रचना के लिए सर्वश्रेष्ठ मूल गीत का पुरस्कार मिला था? ये ए आर रहमान को। किसको? ए आर रहमान को। तो ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, है ना। तो ये था भाई आज का आपका Current Affairs का सेशन और स्टैटिक का सेशन आपको कैसा लगा ज़रूर बताएंगे। इनके अलावा आपको मैं बता दूं कि SSC maker पर आपके यहाँ पर विभिन्न कोर्सेज चले हुए हैं, जैसे सिपाही बैच आपका यूपी पुलिस के लिए है, बिहार पुलिस के लिए आपका महावीर बैच है, दिल्ली पुलिस के लिए आपका राजधानी बैच है, एमटीएस के लिए आपका मुक्ति बैच है। इन सभी बैचेस में आपको विभिन्न ऑफर मिलने वाले हैं, तो आप इन ऑफर का लाभ वहां पर उठा सकते हैं। क्लासेस लाइव हैं, ठीक है ना, डाउट सेशन की सुविधा है, विद PDF आपको चीज़ें वहां पर प्रोवाइड कराई जाएंगी, है ना। इसके अलावा आपको बता दूं कि मैथ्स और रीजनिंग के लिए जो क्लास आपकी चलती है रात आठ बजे चलती है, बिल्कुल बेसिक से यूट्यूब पर आपकी क्लासेस चलती हैं, है ना। अजय सर के द्वारा ये क्लास आपकी लाइव वहाँ पर ली जाती है, ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। कुछ यहाँ पर लिंक आपको दिए गए हैं, जैसे SSC maker application download करने के लिए लिंक है। इसके अलावा आप यहाँ से PDF डाउनलोड कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे आप हमें इस आईडी से फॉलो कर सकते हैं, आप हमें फेसबुक पर इस आईडी से फॉलो कर सकते हैं, है ना। आप हमें टेलीग्राम पे भी इस आईडी से फॉलो कर सकते हैं। ये आपका ट्विटर चैनल है भाई, आप हमें ट्विटर पे फॉलो कीजिएगा इसके द्वारा। ये आपका यूट्यूब चैनल है, आप हमें यूट्यूब पर इस आईडी से फॉलो कर सकते हैं। तो ये था आज का आपका सेशन। सभी बच्चे सेशन को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करेंगे, शेयर आपको करना है जिससे क्लास उन बच्चों तक ज़रूर पहुंचे जो तैयारी कर रहे हैं, है ना। बहुत बेहतर तरीके से आपको चीज़ें यहाँ पर कराई जा रही हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।